ये देखिए गाइस, आज चने की दाल से बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी हम बनाने जा रहे हैं कढ़ी। आप लोगों ने चने की दाल से कढ़ी नहीं खाई होगी, जिसमें हम हाथ भी नहीं लगाएंगे। पकौड़ियाँ बनाते समय हम हाथ नहीं लगाएंगे, बहुत
हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra ki rasoiy में। तो आज की रेसिपी क्या है आप लोग देखिएगा और अगर पसंद आती तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा एंड शेयर करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज की वीडियो।
टेस्टी बन करके तैयार होगी। तो आज हमारे बच्चे ने कढ़ी खाने की डिमांड करी थी, तो ये देख सकते हैं आ, बेसन था नहीं तो हमने सोचा चलिए आज कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं। तो हमने चने की दाल को भिगो दिया था अच्छे से, ओवरनाइट के लिए अच्छे से भीग गई थी, तोड़ने पर टूट रही थी। तो इसको अब हम क्या करेंगे, पीस लेंगे। तो इसमें देखिए पानी हमने नहीं ऐड किया था पहले, अब इसमें हम पानी डाल देंगे और अच्छे से फाइन पीसना है। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ पीस लिया है। इसको पीसने के बाद लगभग मिक्सी में ही पाँच से दस मिनट हमने इसको फेंट लिया था, जिससे कि अच्छे से फिट जाए। और ये देखिए किस तरह से हमारा बैटर हो गया है अच्छे से। अब ये जार के पानी, इसमें जार में पानी डाल देंगे, इसको भी फेंकेंगे नहीं, इसको यूज कर लेंगे, फेंकना क्यों। तो ये देखिए इस तरह से रख देंगे और इसमें अब डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, हल्दी powder half spoon, half spoon जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, और आप डाल देंगे इसमें मिर्च। मिर्च हमने बहुत थोड़ी सी डाली है, आप अपने हिसाब से तीखा कम ज़्यादा कर सकते हैं। हींग, देखिए प्याज भी नहीं ऐड किया है क्योंकि बच्चे को तीखा चटपटा नहीं खाने को कहा गया है, मना किया गया है। तो इस तरह से अब हम फेंटेंगे। अब हम हाथ से भी पाँच मिनट फेंट लेंगे, ये देख सकते हैं इस तरह से। और देखिए आज हम हाथ भी नहीं लगाएंगे और पकौड़ियाँ बन करके तैयार हो जाएंगी, बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी। तो चलिए देख लेते हैं। अब अपना ऑयल डाल देंगे अपनी कढ़ाई में, जिस हिसाब से ऑयल आपको लेना है। मतलब कढ़ी के लिए वैसे भी कम ही ऑयल लिया जाता है, क्योंकि कम ऑयल लेंगे तो अच्छे से कढ़ी हमारी फूल कर आती है। तो देखिए स्पून से अब हम क्या करेंगे, छोटी छोटी सी इस तरह से पकौड़ियाँ बनाएंगे। और ये देख सकते हैं, तो देखिए आपको हाथ, अगर आप हाथ से बनाना चाहते हैं तो आप हाथ से भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मगर हमने हाथ का यूज़ नहीं किया है, सिर्फ और सिर्फ स्पून से ही पकौड़ियाँ बना ली हैं। आपके ऑयल में जितना स्पेस है उतनी ही पकौड़ियाँ डालिएगा, इससे ज़्यादा मत डालिएगा। आप देखिए कितने अच्छे से फूल फूल कर आ रही है पकौड़ियाँ। इस तरह से थोड़ा सा कुक हो जाए उसके बाद स्टर कर दीजिएगा इस तरह से। ये देखिए तो ये अच्छे से क्या है पक जाएंगी हमारी पकौड़ियाँ और बहुत अच्छे से। अब जैसे आप नॉर्मल कढ़ी के लिए पकौड़ियाँ बनाते हैं उसी तरह से पकौड़ियाँ आपको बनानी है और चलाते हुए उलटते पलटते बढ़िया से फ्राई कर लेना है। ये देखिए, ये देखिए गाइस हमारे अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं, तो उनको निकाल कर रख लेंगे और सेकंड बैच भी इसी तरह से सेक लेंगे। तो यानी आप कढ़ी बनाने के लिए आपको ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बेसन हो, आप चने दाल से भी बना सकते हैं। ये देखिए अच्छे से फिर से उसी तरह से प्रोसेस में हम सेक लेंगे पकौड़ियों को, तो सारी पकौड़ियाँ सेक लेंगे इसी तरह से। तो ये देख सकते हैं गाइस पकौड़ियाँ सेक चुकी थी, जो जार में पानी था वो भी हमने इसमें ऐड कर दिया है, क्योंकि अब हमें इसकी बनानी है ग्रेवी।
तो ये देख सकते हैं, इसको पानी को हमने इसमें ऐड कर दिया, सारा बेसन जो बचा था वो घोल लिया है अच्छे से। और ये दही ले लेंगे। अब दही को क्या करेंगे, मिक्सी के जार में डालेंगे और उसे अच्छे से फेंट लेंगे। आप अगर ऐसे ही डालना चाहते हैं तो ऐसे ही डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, मगर वो थोड़ा सा फुटकी फुटकी सी दिखेंगी दही तो अच्छा नहीं लगेगा। तो थोड़ा सा पानी एक गिलास के करीब डाल लिया है और अब देखिए ये अच्छे से फिट गया है। तो इसको हम डाल देंगे अपनी कढ़ी में। तो जितना कढ़ी की ग्रेवी चाहिए जिस हिसाब से उसी हिसाब से पानी ऐड कर देंगे। और चलिए ये देखिए पकौड़ियाँ बनकर तैयार है हमारी। अब हम इसमें छौंक लगाते हैं। तो ये देखिए पहले तो पकौड़ी देख लीजिए किस तरह से जालीदार बनी हुई है हमारी, एकदम अमेजिंग सी। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, जो ऑयल इसमें कढ़ाई में था बस उसी ऑयल में हम डाल देंगे हींग और डाल देंगे, देखिए क्या क्या ऐड करना है इसमें, हींग डाल देंगे, हल्दी पाउडर डाल देंगे, ये देखिए थोड़ा सा धनिया पाउडर डालेंगे और मिर्च मिर्च डाल देंगे। देखिए अभी थोड़ा सा हमने पानी ऐड कर दिया जिससे कि हमारी हल्दी जले नहीं, क्योंकि कढ़ाई पकौड़ियों की थी तो इसलिए। अब देखिए धनिया पाउडर डाल दिया है और अब डाल देंगे इसमें मिर्ची, कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे क्योंकि कलर अच्छा है, कस्तूरी मेथी डाल देंगे। मिर्च का इस्तेमाल हमने अपने हिसाब से कम किया है क्योंकि बच्चे की तबीयत नहीं सही थी। आप लोग अपने हिसाब से थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब मसाले को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देखिए ऑयल आने तक फ्राई हो चुका है। अब जो बैटर हमने बना कर रखा है बस उसको डाल देंगे, यानी छाछ यानी दही और बेसन का जो बैटर बना कर रखा है उसको डाल देंगे और अपने हिसाब से पानी एडजस्ट कर लेंगे कि, कि हमें इसे पकाना है। तो ये देखिए थोड़ा सा कम था पानी, इसमें हमने ऐड कर दिया है अच्छे से। अब इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाना है क्योंकि इसमें हमने दही डाला हुआ है, अगर आप चलाएंगे नहीं तो ये फट जाएगा। आ, मगर नमक अभी ऐड नहीं किया, नमक हम बाद में ऐड करेंगे। तो ये देख सकते हैं इस तरह से चलाते हुए हम इसे कुक करेंगे अच्छे से। तो देखिए ये देखिए अच्छे से बॉयल आने लगेगा। तो ये देखिएगा जब हमारे कढ़ी में थोड़ा थोड़ा सा बॉयल आने लगा है, इस तरह से जब हम छोड़ देंगे ना इसको कढ़ी को तो इसमें बॉयल आएगा। ये देखिए अच्छे से बॉयल आने लगा है इसको। अब हम क्या करेंगे, 10 मिनट के लिए इसको कुक करेंगे यानी पकाएंगे, जिससे कि कढ़ी में हमारे अच्छे से टेस्ट और अच्छा सा स्वाद आ जाए। जितना थिकनेस की हमें कढ़ी चाहिए उस हिसाब से हम बॉयल कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए गाइस इस तरह से उलटते पलटते हम बॉयल कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं अच्छे से बॉयल करेंगे। ये देखिए अच्छे से बॉयल हो चुका है। अब हम इसमें क्या ही करना है हमको, ये देखिए अब इसमें हम डालेंगे पकौड़ियाँ अपनी। तो पकौड़ियों को थोड़ा सा दबाते हुए प्रेस करते हुए डालेंगे इस तरह से। देखिए हाथ में लेंगे इस तरह से और इसको हल्का सा दबाएंगे। इससे क्या होगा, पकौड़ियाँ जब अंदर जाएंगी ना तो देखिए ऊपर से डालेंगे, जब दबाएंगे तो ये सिकुड़ जाएंगी, अंदर जाते ही ये फैलने लगेंगी, जिससे कि क्या होगा ना ये अच्छे से सोक कर लेंगी ग्रेवी को। आप देख सकते हैं इसमें बबल्स आ रहे हैं अच्छे से, आप देखिए। तो बबल्स आने का मतलब है कि हमारी पकौड़ियाँ सोक कर रही हैं। एक बात और, ग्रेवी में पकौड़ियाँ डालने मतलब डालने के बाद उसे पकाना नहीं है बहुत देर। अगर पका देंगे तो पकौड़ियों के ऊपर की जो स्किन होती है वो सॉफ्ट होने के बजाय सख्त हो जाएगी, जो कि फिर बाद में वो पकौड़ियाँ आपकी ग्रेवी को नहीं सोक करेंगे। आपको जितनी भी कढ़ी पकानी है तो खाली कढ़ी पका लीजिए पहले। पकौड़ियों को डालने के बाद ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ और सिर्फ एक सेकंड के लिए पकाना है। आप इसमें डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से नमक, उसके बाद में इसे पका लेंगे, फिर हम इसे दिखाएंगे। तो ये देख सकते हैं, ये देखिए गैस को हमने एक मिनट मतलब पकौड़ियों को पकाया था और उसके बाद में हमने बंद कर दिया गैस को। ये देखिए कितनी अच्छे से यम्मी टेस्टी सी कढ़ी बना करके तैयार करी है। एक बात और, ये थोड़ा सा पतली है, क्यों? क्योंकि हमें इसे चावल के साथ बच्चे ने खाना था इसलिए। और अब इसमें बनाएंगे हम थोड़ा सा तड़का, और देख सकते हैं तो ये देख सकते हैं हाफ स्पून ले लिया जीरा, हाफ स्पून ले लिया सरसों और एक पत्ता तेज पत्ता तोड़कर डाल दिया है और डाल दिया कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। पका लेंगे इसको और अब हम इसमें कढ़ी में लगा देंगे इसका छौंक यानी तड़का। तो ये देख सकते हैं, ये देखिए इससे क्या है, थोड़ा सा लुकिंग अच्छी हो जाती है और छौंक ऊपर से छौंक लगाने पे बहुत टेस्टी बहुत यम्मी बनती है। तो ये हमारी कढ़ी बन करके तैयार है, टेस्टी यम्मी। तो अब आप ये नहीं कह सकते हैं कि हमारे पास बेसन नहीं है, हम कढ़ी नहीं बना सकते। तो आप बढ़िया सा यम्मी टेस्टी सा बिना बेसन के कढ़ी बना करके तैयार करिए। और देखिए सारी की सारी पकौड़ियाँ हमारे अच्छे से फूल कर आई हैं, ये देख सकते हैं आसानी से। अगर आप इसे पंद्रह मिनट के लिए और छोड़ देंगे तो ये बहुत अच्छे से यम्मी से पकौड़ियाँ हमारी फूल जाएंगी अच्छे से। तो आप अपने घर में इसे बनाइए और इंजॉय करिए, सबको चौंका दीजिए कि बिना बेसन के आपने कढ़ी कैसे बनाई है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करिएगा, कमेंट करना जरूर कमेंट करा करिए, जिससे कि थोड़ा सा मोटिवेशनल हमें मिले, मोटिवेट हो जाए।